नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए suran kanda की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। बस जिस तरह से nonveg बनाते हैं वैसे ही इसे बनाना है और इसका स्वाद भी बिल्कुल nonveg के जैसा ही आता है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो ये देखिए, इस तरह से रहता है ये suran kanda और अब इसे कट कर लेंगे। तो इसे पहले इस तरह से दो तीन टुकड़ों में काट लें, फिर इसके छिलके अलग कर लें और फिर इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। इस तरह से काटने के बाद इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है। काटने के बाद फिर लेना है पाँच टमाटर, एक प्याज, दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ, डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा। अदरक, प्याज और लहसुन को अलग से पेस्ट बनाएंगे और टमाटर का पेस्ट अलग से बनाएंगे और इस तरह से दोनों पेस्ट अलग अलग रखेंगे, एक साथ नहीं पीसना है टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक को। फिर लेना है तेज़पत्ता तीन से चार, एक प्याज इस तरह से कटी हुई और थोड़े से मेथी के पत्ते काट के लेना है। अब एक कढ़ाई लेना है, फिर कढ़ाई में जो suran kanda को हमने काट कर रखा है उसे फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से इसे तेल में डालें और इसे हल्का सा सुनहरा होने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो इसे तेज़ आंच पर चम्मच से चलाते हुए सुनहरा कलर आने तक तल लें। तो ये देखिए, अभी ये कांदे को अच्छे से तल लिया है मैंने। इसे अब एक प्लेट में अलग से निकाल के रख देंगे। अब उसी कढ़ाई में हम सब्जी बनाएंगे। तो तेल में सबसे पहले तेज़पत्ता डाल तेज़पत्ता को हल्का सा लाल कलर आने तक भून लेना है। फिर इसमें प्याज और मेथी के पत्ते साथ में डाल देने हैं और फिर प्याज को भी सुनहरा कलर आने तक भून लेना है। ये देखिए, चम्मच से चलाते हुए इस तरह से हाई फ्लेम पर प्याज को भून लें। फिर इसमें डालना है अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट और इसे डालने के बाद इसे एक मिनट तक हाई फ्लेम पर इस तरह चम्मच से चलाते हुए भून लेना है। जब ये भून जाए तो इसमें डाल देना है टमाटर का पेस्ट। तो ये देखिए, अभी टमाटर का पेस्ट भी डाल दिया। इसे भी दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए भून लेना है। फिर इसमें डालना है मसाले। तो मसाले में दो चम्मच मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार लिया है। इन सभी चीज़ों को इसमें मिला लेना है अच्छे से। फिर इसमें डाल देना है एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर भुनेंगे। तो ये मिक्सर जार का जो थोड़ा सा पानी मसाले वाला था वो भी इसमें डाल दिया है और इसके साथ ये मसालों को भून लेंगे हम तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए। फिर जब मसाले भुन जाए तो इसमें डाल देना है ये जो suran kanda हमने फ्राई करके रखा था, ये इसमें डाल देना है। फिर इसे अच्छे से मिलाकर दो से तीन मिनट तक इसे भी मीडियम फ्लेम पर भुनने दें मसाले के साथ। दो से तीन मिनट के बाद इसे भुनने के बाद फिर इसमें डाल देना है पानी। तो यहाँ पर दो गिलास पानी डाल दिया और इसकी ग्रेवी गाढ़ी होने तक इसे पका लेना है पानी डालने के बाद। तो पानी डालने के बाद इसे आप ढककर पकाएं।
तो अब ये देखिए, अभी पाँच मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। तो अभी इसकी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। इसकी ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी तो हमें इसी कंसिस्टेंसी में इसे रखना है। नहीं तो ये पूरी सूखी सब्ज़ी बन जाएगी, ग्रेवी वाली नहीं रहेगी। तो अब ये देखिए कांदा भी अच्छे से पक चुका है। अब इसमें डाल देना ऊपर से हरा धनिया और गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। तो ये हो गई सूरन कांदे की सब्ज़ी तैयार। तो देखा ना आपने कितना आसान है इसे बनाना। बहुत ही आसान तरीके से बताया है मैंने। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि इसी तरह की इजी और सिंपल रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.